ओम श्री गणेशाय नमः। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले वीडियो को लाइक कर दे और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दे। Story name is wrong number and this story is begin from chapter 44 to 45 and guys don't forget to share your reviews and put on your earphones before starting the video for better experience. तो चलिए शुरू करते हैं। अब आगे, शाम का समय हॉस्पिटल में। डॉक्टर ने दिशा का डिस्चार्ज करने के लिए कह दिया क्योंकि उसकी तबीयत अब काफ़ी ठीक है और माथे पर ड्रेसिंग कर दिया और कहा उसे वापस ड्रेसिंग करने के लिए हॉस्पिटल आना पड़ेगा। दिशा ने अपने भाई का हाथ पकड़ के माहिर और विशाल को देख रही थी। उसके देखने का तरीका अलग था, वह उसकी आंखें बयां कर रही थी कि अब आप दोनों यहाँ से जाएं और हमें भी जाने दें। नंदू ने दिशा से कहा, दीदी मुझे आपसे कुछ बात करना है, क्या हम साइड में जाकर कहीं बात कर सकते हैं? वे दोनों हॉस्पिटल के पार्किंग एरिया में जाकर एक जगह खड़े होकर बातें करने लगे। नंदू ने अपनी बहन का हाथ पकड़ के कहा, दीदी हमें भी मुंबई चलना चाहिए, वहां हम दोनों अपनी नई जिंदगी चालू करेंगे। मुंबई का नाम सुन दिशा ने अपना हाथ नंदू के हाथ से छुड़ा, उसके चेहरे को अपने हाथ में थामते हुए प्यार से बोली, नंदू तुम बहुत छोटे हो, तुम्हें नहीं पता लोग कैसे होते हैं, तुम्हें अभी लगता है कि मुंबई बहुत अच्छा है पर जैसा तुम सोच रहे हो वैसा बिल्कुल भी नहीं है, वहाँ के लोग जरा भी अच्छे नहीं है। थोड़ा रुककर दिशा ने आगे कहा, हमें यही कहीं आसपास के शहर में रहना होगा ताकि मैं तुम्हारी पढ़ाई भी करवा सकूं और हम अपने घर भी तो जा सकते हैं, दादी का देखभाल भी कर सकते हैं, समझ रहे हो तुम मेरी बात? नंदू जानता था कि उसकी दीदी जो भी करती है सब सही करती है, वह अपनी दीदी के अगेंस्ट नहीं जा सकता, पर वो ये भी जानता है कि उसके दीदी की तबीयत बहुत खराब है और हो ना हो पैसे की जरूरत तो पड़ेगा अनजान शहर में दोनों क्या करेंगे, इसलिए उसने वापस अपनी दीदी को मानते हुए कहा, दीदी मैं जानता हूँ कि आप जो भी करोगी सही करोगी, पर हमें माहिर और विशाल सर के साथ मुंबई जाना चाहिए, वह दोनों बहुत अच्छे हैं, आप उन्हें गलत मत समझिए। नंदू ने जैसे उन दोनों की तारीफ किया, दिशा ने झट से अपने भाई का चेहरा छोड़कर आंखें बड़ी बड़ी करते देखने लगी कि आज उसका भाई उसके सामने उसके दुश्मनों का तारीफ कर रहा है जिससे वह बचाना चाहती है। कि तभी पीछे से आवाज आया, कौन कहता है कि मुंबई के लोग बुरे होते हैं या पूरी मुंबई बुरी है? यह आवाज सुनते ही दिशा पीछे मुड़ी और नंदू भी उसी ओर देखा तो कोई और नहीं माहिर था। माहिर अपनी दोनों हाथ से पॉकेट में डाले आंखों पर गॉगल्स चढ़ाए हुए ही बोला। दिशा अपने भाई का हाथ पकड़ ले जाने को मुड़ी के माहिर ने रोकते हुए कहा, मिस दिशा तुम्हें नहीं लगता अपने स्वार्थ के लिए अपने भाई की लाइफ खराब कर रही हो? ये सुन दिशा के अंदर तो आग लग गया, उसे इतना माहिर के ऊपर गुस्सा आने लगा कि उसकी वजह से उसका भाई आज उसकी बोली बोल रहा है, इसने मेरे भाई को न जाने क्या पट्टी पड़ा दिया। दिशा अपने भाई का हाथ छोड़ आगे आई और गुस्से में माहिर से बोली, देखिए सर आपने हमारी बहुत मदद किया, बस अब इसके आगे नहीं, मुझे आपकी और कोई मदद नहीं चाहिए, यहाँ तक कि मुझे किसी की भी मदद नहीं चाहिए।
दिशा थोड़ा रुक कर फिर आगे बोली, मैं मेरे भाई का ध्यान रख सकती हूँ और रही बात स्वार्थ तो मैं हूँ बहुत स्वार्थी, सिर्फ अपने परिवार के लिए मैं उन्हें किसी मुसीबत में नहीं डाल सकती, इसके लिए मुझे अपने आखिरी दम तक लड़ना क्यों ना लड़ना पड़े, जिस दिन मर जाऊंगी उसी दिन मेरे साथ मेरे स्वार्थ भी खत्म हो जाएंगे। दिशा की ऐसी समझदारी वाली बातें सुन माहिर को कहीं ना कहीं अंदर से जलन होने लगा। उसे ऐसा लग रहा था जैसे वो उससे जीत ही नहीं सकता। कहने को तो वह पैसे वाला है, अमीर है, पर वह अपनी बात नहीं रख सकता। वही एक गरीब लाचार लड़की उसके सामने अपनी हिम्मत दिखा रही थी। माहिर ने फिर भी अपने एटीट्यूड के साथ कहा, देखो मैं तुम पर कोई एहसान नहीं दिख रहा हूँ, मैं तुम्हें ये बता रहा हूँ कि तुम्हारा भाई छोटा है और तुम किसी नई जगह पर सेटल होने में तुम्हें वक्त लगेगा और तुम्हारी तबीयत भी ठीक नहीं है तो तुम ठीक तरीके से कुछ हैंडल नहीं कर सकती और तुम्हें यहाँ तुम्हारे दुश्मन जो पैदा हुए हैं वह भी तुम्हें ढूंढते ही होंगे। दुश्मन वाले शब्द सुन दिशा बेमन से मुस्कुरा दी और बोली, देखा जाए तो हर कोई दुश्मन है मेरा और ना देखा जाए तो हर कोई अपना है, क्या ही कह सकते हैं। माहिर आंखों से गॉगल्स उतारते हुए कहा, देखो मैं तुम्हारी मदद करना चाहता हूँ और तुम यहाँ रहोगी तो तुम्हारे आसपास खतरा ही रहेगा। जब तुम्हारा भाई थोड़ा और बड़ा हो जाएगा तो तुम वापस यहाँ आ जाना और रही बात तुम्हारे दादा दादी की, तुम उनकी फिक्र मत करो, उनके लिए भी अरेंज हो जाएगा। दिशा को समझ नहीं आ रहा है कि माहिर इतना उसके लिए ये सब क्यों करना चाह रहा है, इसलिए उसने वापस पूछा, आपको मुझ पर इतनी दया क्यों आ रहा है? माहिर कुछ बोलता कि उसके पहले ही नंदू आगे आकर कहा, दिशा दीदी माहिर सर सही कह रहे हैं, हमें इनकी बात मान लेना चाहिए, मुझे इन पर पूरा भरोसा भी है। भरोसा वाला शब्द सुनते ही दिशा माहिर की आंखों में देखने लगी, उसके मुंह से दर्द भरे लफ्ज निकल गए। नंदू तुम्हें नहीं पता, मैंने एक बार भरोसा किया था और जिन लोगों पर मैंने भरोसा किया था उन लोगों ने मुझे कैद करके रखा, इसलिए अब नहीं। दिशा के मुंह से कैद वाला शब्द सुन माहिर को याद आने लगा कि उसने उस पर कितना अत्याचार किया था जबकि वे पूरी तरह निर्दोष थी। नंदू ने आगे कहा, प्लीज दीदी एक बार, सिर्फ एक बार इन पर भरोसा करिए, ये सब बहुत अच्छे हैं, इन लोगों ने हमारे दो बार मदद किया है, इसलिए इन पर मुझे भरोसा है। दिशा दीदी। दिशा ने अपने हाथों से नंदू के सिर पे हाथ फेरते हुए बोली, नंदू अब बस चलो यहाँ से। दिशा जाने के लिए सिर्फ मुड़ी ही थी कि उतने में माहिर ने कहा, अगर तुम जाना चाहती है तो अकेले चले जाओ, पर अपने भाई की जिंदगी मत खराब करो, उसे मेरे साथ जाने दो ताकि उसका एजुकेशन तो ना रुके। तुम अपनी जिद के आगे अपने भाई के भी लाइफ को मत खराब करो। उसकी बातें सुन दिशा वापस माहिर की तरफ देख बोली, अच्छी और बुरी की पहचान है मुझे, अगर मेरे साथ बुरा होता है तो भी ठीक, अगर अच्छा होता है तो भी ठीक, मैं दोनों को सहने की ताकत रखती हूँ। तभी विशाल भी आ गया और कहा, दिशा मैडम आपको हमारे साथ मुंबई चलना होगा क्योंकि आप यहाँ सेफ नहीं है, वे लोग आपको ढूंढ रहे हैं और बहुत जल्द वे लोग आपको पकड़ भी लेंगे। विशाल की बातें सुन दिशा भी डर गई और दिशा विशाल पर कहीं ना कहीं भरोसा भी करती थी क्योंकि वह पहले दिन से उसका साथ दिया है। दिशा अपनी सोच नहीं थी कि नंदू ने उसकी हाथ पकड़ बोला, दीदी मुझे बहुत डर लग रहा है, आपको पकड़ लिया और मुझे भी तो। दिशा नंदू के माथे पर किस करते हुए बोली, नहीं मेरे भाई, मैं तुम्हें कुछ नहीं होने दूंगी, तुम फिक्र मत करो। विशाल और नंदू दिशा को लगातार समझने लगे, वे दोनों उस पर प्रेशर डालने लगे। दिशा भी कहीं ना कहीं डर रही थी, वह ठाकुरों को जानती थी, अगर उसके चंगुल में उसका भाई फंस गया तो बचाना नामुमकिन है। अगर वो मुंबई भी गई तो उसे माहिर से डर लग रहा था कि वह भी तो उसे कितना टॉर्चर किया था, देखा जाए तो दोनों ही उसके दुश्मन है। खैर जो भी हो, उसने हाँ में सिर हिला दिया। नंदू खुश होते हुए दिशा के गले लिपट गया और उससे अलग होते हुए कहा, दीदी मैं एक दिन में इतना बड़ा आदमी बन जाऊंगा कि आपको किसी भी चीज़ की कभी कमी नहीं होगा और जो आपको परेशान करेगा मैं उसे बिल्कुल भी नहीं छोड़ूंगा। ये सुन दिशा मुस्कुरा दी और अपने भाई के सिर पर हाथ फेरते हुए बोली, काश वो दिन जल्दी आ जाए, मुझे सब लोग तुम्हारे नाम से पहचाने, नंदू वर्मा की बहन दिशा वर्मा। दोनों इतना बोल एक दूसरे के गले लिपट गए। उन दोनों का प्यार करता देख माहिर को अपने अंदर अकेलेपन की कमी खली लगा। उन भाई बहन के प्यार से माहिर को एक अजीब सी बेचैन होने लगा। दूसरी तरफ इटली रोम सिटी, रात का समय। शगुन ने आज पूरा दिन सारे तरकीब लगा ली पर वहां यहाँ से निकलना मुमकिन ही नहीं, नामुमकिन है। इतने गॉड्स, इतने लोग, वह देखकर अंदर से डर रही थी और कोई रास्ता भी तो नहीं है जहां से वह निकल सके। अगर वह खिड़की बालकनी के यहाँ से ट्राई भी करी तो उसे उसकी जिंदगी हाथ धोना पड़ेगा। चाह कर भी वह यहाँ से नहीं निकल सकती। अब उसे रोने और चिल्लाने की सिवाय कुछ नहीं कर सकती। वह कमरे में जोर जोर से चिल्ला चिल्ला कर रोए जा रही थी कि तभी कुछ देर में अथर्व विला पहुंचा। शगुन ने कमरे का हालत पूरा खराब कर दिया था, चीजें तहस नहस कर दी थी। जब अथर्व कमरे में आया तो ये देख वह शांत खड़ा रहा और शगुन वापस अथर्व के सामने आकर गिड़गिड़ाते बोली, प्लीज मुझे जाने दो, आप मुझे क्यों नहीं जाने दे रहे हैं? अथर्व को अंदर से गुस्सा तो बहुत आ रहा था पर वह दिखा नहीं रहा क्योंकि उसने सुबह में उसके ऊपर गुस्से में हाथ उठा दिया था और वह नहीं चाहता कि उसके साथ दोबारा कुछ गलती करे जिसका उसे बाद में पछतावा हो। अथर्व ने प्यार से पूछा, सुबह में तो तुम ठीक थी, यहाँ तक कि तुम पूरा दिन ठीक थी, तो तुम्हें अब क्या हो गया और ऐसे क्यों रिएक्ट कर रही हो और यह सब सामान यहाँ वहाँ फेंकना, बच्चों की तरह हरकत करना छोड़ दो।
शगुन ये सुनते ही चिढ़ गई और रोते हुए बोली, मुझे कुछ नहीं जानना, मुझे बस यहाँ से जाना है, आपको जरा भी ख्याल है मेरे माँ बाबा पर क्या बीत रहा होगा, वह किस हालत में होंगे, मुझे मेरे घर जाने दीजिए प्लीज़, मुझे जाने दीजिए। अथर्व कुछ नहीं बोल रहा था और उसको इतना शांत देखकर शगुन के अंदर चिढ़ मचने लगा। रोने की वजह से उसकी आंखें पूरी गीली हो चुकी थी, यहाँ तक कि सूज भी गए थे। शगुन का दिल अंदर से बहुत दर्द कर रहा था, उसका एक पल एक मिनट भी यहाँ नहीं रहा जा रहा था। वह एकदम लाचार बेजान सी हो गई थी और रोते हुए बोली, मैं इंसान हूँ और आपने मुझे कैद करके रखा है, दम घुट रहा है मेरा इस कमरे में, मुझे यहाँ सांस लेने में दिक्कत हो रहा है, प्लीज़ मेरा मोबाइल मुझे दे दीजिए ताकि मैं मेरे माँ बाबा से बात कर सकूँ। अथर्व वैसे ही खड़ा रहा और अपना दोनों हाथ जेब पॉकेट में डाले कहा, अभी मोबाइल नहीं मिलेगा, पर हाँ कुछ दिन में तुम्हें मोबाइल ज़रूर मिल जाएगा, तब तक तुम्हें इंतजार करना होगा। शगुन ने दांत पिसते हुए कहा, मुझे अभी के अभी मेरा मोबाइल चाहिए, मुझे मेरे घर वालों से बात करना है। अथर्व थोड़ा कड़क आवाज में बोला, मुझे मजबूर मत करो, मैं तुम पर अपना गुस्सा निकालूं, एक बार कह दिया ना, टाइम आने पर तुम्हें तुम्हारा मोबाइल मिल जाएगा तो मिल जाएगा। शगुन अपने दोनों हाथ फेस पर रख जोर जोर से रोने लगी। उसे रोता देखा अथर्व ने आगे कहा, कल से तुम गार्डन में जा सकती हो, सिर्फ गार्डन, ओके। ये सुन शगुन रोते हुए अंदर से मुस्कुराने लगी, क्योंकि वो यही तो चाहती थी कि विला से बाहर जा सके और एक बार उसने अपना कदम बाहर रखी तो वह यहाँ से बाहर निकाल पाएगी। पर बेचारी को क्या पता कि वह इस वक्त कहाँ है, वह तो अपना गांव समझ रही है। मुंबई सुबह का वक्त। दिशा, नंदू, माहिर और विशाल चारों आहूजा विला पहुंच गए। सविता आंटी ने जैसी दिशा को देखा वह दौड़ते हुए उसे अपने गले लगा लिया। यकीन नहीं कर पा रही थी कि दिशा फिर से आ गई है। नंदू को माहिर का घर देख आंखें फाड़ फाड़ के देखने लगा। वह पहली बार इतना बड़ा घर और नई सिटी में आया है, उसे बहुत अच्छा लग रहा था। माहिर अपने रूम में जाने से पहले सविता आंटी से कह दिया कि इन्हें गेस्ट रूम बता देने के लिए इतना बोल वह अपने कमरे में चला गया। विशाल दिशा और नंदू को थोड़ी देर बातें किए, फिर उसके बाद वह भी अपने घर चला गया। सविता आंटी ने पहले उन दोनों को बैठने के लिए कहा। उन्होंने पहले दिशा को जी भर के देख लिया और उसके सिर पर लगे हुए चोट को पूछा कि आखिर उसके साथ वापस क्या हुआ। दिशा ने सब कुछ सविता आंटी को सच सच बता दिया। दिशा की बातें सुन सविता आंटी को तकलीफ तो हुआ, फिर उन्होंने उसे कहा कि अब यहाँ आ गई हो तो अब किसी बात की फिक्र नहीं है। नंदू तो एक जगह बैठा नहीं रहा था, वह पूरे आहूजा विला में घूमने लगा। वह हर एक सोफे पर बैठकर कूद के देख रहा था। उसे इतना मखमली सोफा देख उछलने लगा और उनके घर के सभी सर्वेंट के साथ वह तुरंत हल मिल गया और दौड़ते हुए वह पहले गार्डन में गया जहां पर स्विमिंग पूल था। सविता आंटी ने दिशा को गेस्ट रूम में ले गई जहां पर पहले भी दिशा रह चुकी है। उसे वह रूम देख याद आया कि वह किस तरह से यहाँ बेजान सी पड़ी थी जब वह बीमार पड़ गई थी, वह सब नज़ारा उसके आंखों के सामने आने लगा। दिशा बाथरूम में फ्रेश होने चली गई, वहीं सविता आंटी ने उसके लिए दो जोड़े कपड़े भिजवा दिए। ये कपड़े उसके पहले के थे जो वह छोड़कर गई थी। दूसरी तरफ इटली रोम सिटी। रात को अथर्व अपने स्टडी रूम में ही लेटा रहा और सुबह उठकर वह अपने कमरे में आया और रेडी होने लगा। वही शगुन अभी भी सोई थी। वह करीब नाइन ओ क्लॉक बजे सोकर उठी। वह उठकर बेड पर बैठ गई और अपने दोनों पैरों को फोल्ड करके अपना मुंह उसमें छुपाकर सोचने लगी कि उसके माँ बाबा क्या करते होंगे, वह उसके लिए बहुत परेशान हो रहे होंगे। यही सब सोचकर वह और भी अंदर से परेशान होने लगी और अचानक से उसकी आंखों में आंसू आ गए जो लुढ़कते हुए उसके गाल पर आ गिरे। उतने में सर्वेंट लूसिया उसके लिए ब्रेकफास्ट कमरे में लेकर आई क्योंकि नाइन ओ क्लॉक बज के जा रहा था और शगुन अभी सोकर उठी। सर्वेंट लूसिया को देखकर शगुन ने कोई रिएक्ट नहीं किया, बल्कि वह बेड पर से उठकर फ्रेश होने वॉशरूम में चली गई। थोड़ी देर के बाद वह वॉशरूम से बाहर आई। उसके लिए वार्डरोब पूरा ब्रांडेड कपड़ों से भर दिया गया था। उसके लिए जीन्स वेस्टर्न कपड़े भी थे, इंडियन ज्यादा थे क्योंकि अथर्व को लग रहा था कि वह वेस्टर्न कपड़े तो नहीं पहनेंगी। शगुन ने वार्डरोब से एक जीन्स और लाइट पिंक कलर की टॉप निकाल कर पहन ली और उसने अपने बालों को खुला छोड़ दिया। कमरे में ब्रेकफास्ट करने की बजाय वह नीचे लिविंग एरिया में गई। सर्वेंट के सिवाय लिविंग एरिया में इस वक्त कोई भी नहीं था क्योंकि अथर्व तो ऑफिस निकल गया था। शगुन ने पेट भर के ब्रेकफास्ट किया। उसके बाद वह सोफे पर बैठे थोड़ी देर टीवी देखी। जैसे समय निकल रहा था वह सर्वेंट लूसिया को अपने टूटी फूटी इंग्लिश में बोली कि उसे गार्डन जाना है। शगुन को इंग्लिश तो आ रहा था पर जिस तरह से इटालियन लोग बोल रहे थे उसे उस तरह से बिल्कुल भी नहीं आ रहा। शगुन विला के बाहर पूरा गार्डन घूमने लगी। उसने स्विमिंग पूल के पास जाकर अपने पैर लटकाकर उसमें बैठ गई। गार्ड ने हर वक्त का अपडेट अथर्व को देता रहा। ऐसे ही उसने लगभग टू घंटे बिता दिए। इधर ऑफिस में बैठे अथर्व को भी लग रहा था कि शगुन को वक्त देना चाहिए, इसलिए वह धीरे धीरे सब कुछ भूल जाएगी और यहाँ पर अच्छे से रहने लगेगी कि उसे बेवजह में कैद नहीं करना चाहिए, नहीं तो वह बिल्कुल चिड़चिड़ी हो जाएगी। शगुन ने ऐसे गार्ड और को दिखाया कि वह यहाँ से कहीं नहीं जाने वाली। इन दो घंटे में उसने सभी गार्ड को घूर घूर के देख रही थी क्योंकि उनकी शक्ल बिल्कुल भी इंडियन नहीं थी। उनकी स्किन बहुत ही वाइट कलर और सिर के बाल भी ब्राउन कलर के थे, जो कि शगुन सोच में ही पड़ गई कि वह आखिर है कहाँ इस वक्त। यहाँ का क्लाइमेट भी अजीब है। शगुन ने यहाँ से निकलने के लिए रास्ता ढूंढ लिया था। कैसे गार्ड के आंख में धूल डालकर भागेगी मेन गेट पर।
दो गार्ड आपस में बात कर रहे थे, उतने में ही शगुना को चकमा देकर गेट से बाहर निकल गई। वहाँ से इतनी स्पीड में भाग की जैसे कोई टू व्हीलर गाड़ी हो, वह इस वक्त भागकर कहाँ जा रही थी उसे खुद नहीं पता। वह भगाते भगाते बहुत दूर निकल गई थी। इधर गार्ड को लगा कि शगुन विला का चक्कर लगा रही है, क्योंकि शगुन एक जगह कभी भी नहीं बैठ रही थी। वह विला के गार्डन में इधर से उधर टहल रही थी, जिस वजह से उनकी नज़र भटकाने की वह पूरी कोशिश में लगी थी और जैसा उसने सोचा बिल्कुल वैसा ही उसने किया। इस वक्त इतनी दूर भागकर आ गई थी, अब वह पूरी तरह हौंफने लगी, उसे अब भाग नहीं जा रहा था और जब उसने बाहर का माहौल देखा, सभी के लैंग्वेज इंग्लिश और रोमन में बोल रहे थे। शगुन कुछ लोगों से मदद मांगने लगी। वह पहले हिंदी में बोल रही थी, अपने गांव का एड्रेस बता रही थी कि उसे दमदम सिटी जाना है। यहाँ तो कोई भी दमदम सिटी को नहीं जा पा रहा था। अब वह भी सोचने लगी कि आखिर वह कहाँ है और बाहर के सभी लोग अब एक जैसे दिख रहे थे। शगुन ने वहाँ के जो रास्ते पर लगे बोर्ड थे वह पढ़ने लगी, तब उसे समझ में आया कि वह कहीं और ही है। कुछ ही देर में अथर्व ने गार्ड को कॉल किया। शगुन का अपडेट जानने के लिए गार्ड ने बताया कि मैम गार्डन में टहल रही है। ऐसे ही एक घंटा बीत गया है। शगुन बहुत ज़्यादा दूर निकल गई, वह सिर्फ चले जा रही थी। वह भागकर अपने घर जाना चाहती थी पर कैसे जाए वह ये तो समझ गई कि वह कहीं और ही शहर में है पर इंडिया से बाहर है, यह उसे अभी तक नहीं समझ में आया। इधर विला में सर्वेंट लूसिया शगुन को लंच के लिए बुलाने आई तो शगुन उसे कहीं दिखाई नहीं दी। उसने गेट पर खड़े गार्ड के पास गई और पूछा कि शगुन मैम कहाँ है। ये सुन गार्ड ने कहा कि वह गार्डन में होगी। सर्वेंट लूसिया ने कहा मैं अभी चेक करके आ रही हूँ मैडम, वहाँ नहीं है। गार्ड ने वापस कहा हो सकता है वह अपने कमरे में गई हो। सर्वेंट लूसिया ने कहा वह वहाँ पर भी नहीं है, पहले तो मैं वहाँ ही चेक की थी। अब क्या था, सभी गार्ड परेशान होने लगा। कुछ गार्ड उसे गार्डन में ढूंढने लगे तो कुछ गार्ड मिल के अंदर ढूंढने लगे। सबके सब इधर उधर फैल गए। दो विला से बाहर निकलकर शगुन को ढूंढने चले गए। उन्हें लगा कि वह जरूर विला से बाहर निकल गई है और ज्यादा दूर भी नहीं गई होंगी, इसलिए वे लोग विला से निकलकर यहाँ वहाँ चेक करने लगे। इधर सर्वेंट लूसिया ने डरते हुए अथर्व को इन्फॉर्म कर दिया कि के शगुन अपने कमरे में नहीं है, यहाँ तक कि वह विला में भी नहीं है। ये सुनते ही अथर्व की आंखों में गुस्सा उतर आया। से यकीन नहीं हुआ कि इतने गॉड्स होने के बावजूद भी शगुन विला से कैसे निकाल सकती है। अथर्व गुस्से से कॉल कट कर दिया और ऑफिस से निकाल गया। थोड़े ही टाइम में अथर्व और उसका बॉडीगार्ड तेजा और असिस्टेंट एंटोनियो तीनों ही विला पहुंचे। अथर्व विला आते ही जो मेन गेट पर गॉड्स था उसका जबड़ा पड़ते हुए कहा, तुमसे इतनी लापरवाही कैसे हो सकता है कि वह बाहर निकल गई और तुमने ध्यान नहीं दिया। अथर्व ने दांत पीसते हुए सभी के तरफ देख कहा, मुझे वह एकदम सही सलामत मेरी आंखों के सामने चाहिए, नहीं तो सोच नहीं सकते मैं तुम लोगों के साथ क्या करूंगा, जाओ सब सब लोग सब ढूंढो उसे। इस वक्त अथर्व किसी कामदेव से काम नहीं दिख रहा था, गुस्से की वजह से उसका चेहरा काला पड़ चुका था। सभी लोग देख सकते थे कि वह इस वक्त कितना गुस्से में धधक रहा है। कुछ ही गार्ड्स को छोड़कर सभी गॉड्स शगुन को ढूंढने विला से निकल गए। उसका फोटो लेकर हर कोई यहाँ वहाँ ढूंढने लगा, पर वह किसी को मिल नहीं रही थी। इधर एंटोनियो ने पुलिस स्टेशन में इन्फॉर्म कर दिया था ताकि कोई प्रॉब्लम ना हो। उसने पुलिस वालों को ये बताया था कि यह लड़की उसके बॉस की फियांसे है। इधर शगुन एक जूस स्टॉल पर पहुंच गई। वह अंकल थे जिनकी उम्र लगभग 50 साल के ऊपर होगा। शगुन ने उनके पास जाके पूछा, I need your help, which city is this? मुझे आपकी हेल्प चाहिए, ये कौन सी सिटी है? ये सुनते ही वह जूस वाले अंकल शगुन को नीचे से ऊपर तक देखने लगे। उन्हें भी समझ गया कि यह लड़की इटालियन तो नहीं है और इसकी इंग्लिश भी उन्हें कोई खास समझ में नहीं आया, जिसके चलते उन्होंने वापस उससे पूछा, I don't understand what you are saying, can you explain it to me better? मुझे नहीं समझ में आ रहा तुम क्या कह रही हो, क्या तुम ठीक से समझोगी? अब क्या था, शगुन को उनकी इंग्लिश समझ में नहीं आया, सिर्फ उनकी लिपसिंग को गौर से देख रही थी। शगुन ने वापस कहा, I want to go to my house, मुझे मेरे घर जाना है। अब जाकर उसे जूस वाले अंकल को समझा कि यह लड़की जरूर रास्ता भटक गई है और उसे अपने घर जाना है। वह अंकल ने शगुन को एक चेयर दिया बैठने के लिए और अपने पास वाले स्टॉल के एक आदमी को कहा, ये लड़की रास्ता भूल गई है और मदद मांग रही है, उसे अपने घर जाना है। पास वाले स्टॉल पर जो आदमी था वह मोमोज बना रहा था। उसने अपना हाथ साफ किया और जूस वाले अंकल के सामने आकर खड़ा हो गया। वह भी शगुन से बात करने लगा, पर शगुन को उनकी बातें समझ में नहीं आ रहा। दूसरे आदमी ने हाथ से घर का शेप बनाया और बताया कि क्या तुम्हें अपने घर जाना है। उसके हाथ से ऐसे बनाने से शगुन समझ गई और उसने भी हाँ में सिर हिला दिया। उसने अपना पेन निकाला और एक छोटी सी डायरी जिसमें वह अपना हिसाब किताब करता था और शगुन को कहा, यहाँ लिखकर बताओ तुम्हारा घर कहाँ है। शगुन ने पहले तो दमदम सिटी लिखा, फिर उसे समझ में आया कि वह अपने गांव में नहीं है, यहाँ तक कि वह अपने शहर में ही नहीं है, इसलिए उसने पूरा एड्रेस लिखना पड़ेगा, जैसे Gokuldham society, Dumdum city, Kolkata, West Bengal. वह मोमोज वाले आदमी ने यह एड्रेस देखते ही अजीब सा फेस बना लिया और अपना मोबाइल निकालो एड्रेस टाइप किया, गूगल लोकेशन चेक किया जो कि इंडिया का बता रहा था। एड्रेस देखते ही वह आदमी की आंखें फैल गया और उसने जूस वाले अंकल से कहा, ये एड्रेस तो इंडिया का बता रहा है, शायद ये लड़की वहाँ से यहाँ आई है और यह क्यों आई है हमें भी नहीं पता, तो हमें ना इन सब के मैटर में नहीं फंसना चाहिए, हमें तुरंत पुलिस को इन्फॉर्म कर देना चाहिए। पता नहीं कि पता नहीं हो सकता है ये ड्रग स्मगलर की काम करती हो या कुछ और, हमें इन सब में नहीं फंसना चाहिए, हमें फौरन पुलिस को इन्फॉर्म कर देना चाहिए ताकि इन सबसे पुलिस निपटा के लिए। अगर हमने इसकी मदद किया तो पुलिस के झांसे में हम सबका भी नाम आ जाएगा। आदमी की बातें सुन जूस वाले अंकल ने भी हाँ में सिर हिला दिया, उन्हें भी उसका सुझाव अच्छा लगा। कहीं ऐसा ना हो ये कोई बहुत बड़ी गैंग की लीडर हो और हमें नहीं इन सब फंसना। पर वह जूस वाले अंकल को शगुन मासूम भी देख रही थी, यह भी हो सकता है कि यह भटक गई हो या इसे किसी ने लाकर यहाँ छोड़ दिया हो। दूसरे वाले आदमी ने कहा, जो भी हो हमें इसे पुलिस को ही सौंप देना चाहिए, पुलिस निपट लेगी, हमें इन सब मामले में नहीं पड़ना। जूस वाले अंकल और वह मोमोज वाले आदमी ने दोनों ने अपने सुझाव से पुलिस को इन्फॉर्म कर दिया और उसे छोटी सी डायरी पर लिखवाया कि हम तुम्हें पुलिस के पास लेकर तुम्हें चल रहे हैं, पुलिस तुम्हें तुम्हारे घर छोड़ देगी। शगुन को ये सुन बहुत अच्छा लगा कि वह पुलिस वाले के पास जाएगी ताकि पुलिस वाले ही उसे उसके घर छोड़ सकते हैं। उसके चेहरे पर हल्की स्माइल आ गया। वे दोनों आदमी शगुन को लेकर पुलिस स्टेशन पहुंच गए। पुलिस स्टेशन भी जाकर पुलिस वालों ने उसके सामने एक नोटबुक रखा और उसमें उसे लिखने के लिए कहा। लिखने के वजह से पुलिस वालों को भी समझ में आ रहा था क्योंकि शगुन की इंग्लिश और उनकी इंग्लिश बहुत ही डिफरेंट थी। शगुन बहुत टूटी फूटी इंग्लिश बोल रही थी, वह बोलती थी पर उसका उन लोगों को कुछ खास समझ में नहीं आ रहा था। एंटोनियो के भेजे हुए फोटो और शगुन का पुलिस स्टेशन आना इत्तेफाक ही समझो। पुलिस वाले ने तुरंत ही एंटोनियो को खबर कर दिया कि आपने जिस लड़की का फोटो हमें शेयर किया है वह इस वक्त पुलिस स्टेशन में है और आप आ जाइए। एंटोनियो ने तुरंत ही अथर्व को इन्फॉर्म किया कि शगुन मैम इस वक्त पुलिस स्टेशन में है और वह वहां जाकर इंडिया जाने के लिए जिद कर रही हैं। ये सुनते ही अथर्व अपना दांत पीसने लगा, आखिर ये लड़की वहां कैसे जा सकती है, इतने गॉड्स क्या बावजूद भी। वह विला से निकल गई। सभी गॉड्स विला में इस वक्त मौजूद थे, सबने अपनी नजरें नीचे झुकाए हुए खड़े थे, किसी की हिम्मत नहीं हुआ कि वह अपनी सफाई दे सके। अथर्व को इतना अपने गार्ड्स के ऊपर गुस्सा आ रहा था, उसका दिल कर रहा था कि अभी इसमें से एक दो को खत्म कर दे जिनके वजह से शगुन घर से निकलने का मौका मिल गया था। इसका मतलब ये लोग लापरवाही काम करते हैं। कुछ भी देर में अथर्व, तेजा और एंटोनियो पुलिस स्टेशन पहुंच गए। अथर्व को देखते ही शगुन तो चेयर से उठ खड़ी हुई उसके चेहरे की हवाइयाँ ही उड़ गई थी। वहीं इंस्पेक्टर आगे जाकर अथर्व से हैंडशेक किया। पुलिस वाले ने बड़ी रिस्पेक्टफुली अथर्व से कहा, सर आपको यहाँ आने की कोई ज़रूरत नहीं था, आप कह देते तो हम मैम को आपके घर ड्रॉप कर देते हैं, आप खामाखा परेशान होकर यहाँ आए हैं। अथर्व ने स्माइल करते हुए कहा, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। पुलिस वालों ने शगुन को ले जाने के लिए कह दिया और वही खड़ी शगुन जब पुलिस वाले और अथर्व को इतनी प्यार से बातें करता देख समझ गई, यह आदमी बहुत ही पावरफुल है जो कि पुलिस वाले भी इसकी इतनी इज्जत कर रहे हैं। इसका मतलब मुझे वापस इसके कैद में जाना पड़ेगा। अब वह अंदर से और भी परेशान होने लगी थी। वही एंटोनियो पुलिस वालों से बातें कर रहा था और अथर्व शगुन का हाथ पकड़ पुलिस स्टेशन से बाहर ले निकला और कार में उसे बिठा खुद भी बैठ गया और ड्राइवर ने कार चलना स्टार्ट कर दिया। कुछ ही देर में वे लोग विला पहुंच गए। विला पहुंचते ही अथर्व कार में से गुस्से में से बाहर निकाला और कार के दूसरे साइड से दरवाजा खोल शगुन का हाथ पकड़ बाहर निकाला और उसे तेजी से विला के अंदर ले जाने लगा। इस वक्त इतना तेजी से चल रहा था कि शगुन उसकी कदम से कदम मिला नहीं पा रही थी। वह कितनी दफा तो लड़खड़ा गई और जब अथर्व सीढ़ियां तेजी से चल रहा था, शगुन बिल्कुल भी चल नहीं पा रही थी। उसके कदम सीढ़ियों पर रखा ही नहीं जा रहा था कि तभी उसके पैरों बैलेंस बिगड़ गया और वह जैसे गिरने वाली थी कि अथर्व ने उसे तुरंत पकड़ लिया। सो, अभी कहानी जारी रहेगी। So don't forget to share your review and comment your best part of an story. और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया इसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आप हमारी नई कहानी पहले पा सकें। And if you like my story so comments your feelings with heart emoji. तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए राधे राधे।